कि इन चीजों के बारे में सुवता और असुवता का संकेत देना चाहता है कि प्रासर इसी ने सिर्फ लिखके छोड़ दिया है कि उन्होंने एक छोटे छोटे बात क्यों में ही बहुत बड़ी बड़े को उन्होंने लिखा है जैसे आप देखेंगे जब आर्फाट होता है अहोरा से लिया घया तो है तो वैसे ही यह कुंडली के सबसे पहले लगन क्या है लगन एक ब्रिक्ष है और उस ब्रिक्ष से लगे हुए सभी फल है अब कौन सा फल मीठा है कौन सा फल खटा है कौन सा पर तीखा है कि हमारी यह जानते हैं कि हमारे कुंडली का भाग क्या है अरिष्ट क्या है समस्यदा दायक क्या है वैसे ही जब खविदान्स हम पढ़ेंगे तो उसमें यहां समझेंगे कि हमारे कुंडरी का सुफ और असुफ जया है और एक और जिससे हम किसी वेडियोजनल चार्ट को डिकोड करते हैं जैसे डी-40 है तो इसमें 36 को हम घटा देंगे 32-36 को हम साइड कर देंगे कितना बचेका हमारे पास 37, 38, 49, 40 38 किस भाव का स्वरूप है यह चतुर्थ भाव का स्वरूप है इसके साथ ही जब चतुर्थ भाव यहां आ रहा है तो सुफता को लेके तो है रही इसलिए इससे कहा जाता है सुफ और असुफ कुझ्ळली एक और यहां पर ब्रेकेट में आप रिख सकतेई हैं दसा कुपली जब सुफता बता रहा है तो आपके कुझ्ळी में अच्छी जाएगी या कौन सी दसा आपके कुझ्ळी इसमें आपको देखना है कि क्या इस्थति है वह सुभ है या सुभ है उसे भी देखना है साथ ही जब इन कुण्डियों पर हमने काम किया कि यहाँ हमारे भौतिक्ता भारे मिं भौतिक कीज़ों के भारे मिं भी बताता है इसी वेटी को आपने देखा हौँआ कि वह गाड़ी लेता है गाड़ी जैसे लिए खरिदता लेकिन देख दूसरा वैक्ती होता है जो गारी लेता है तो गाडी लेने के बाद वह आपर की ओर जलते चला जाता है और नीचे आता इक बुए धुब और असुब निहीं है तो किसी के लिए गाड़ी खरिदना असुब छिप बात किसी के लिए मकान लेना सुभ है तो किसी के लिए मकान लेना सुभ है तो यह आपको खविदांस कुंडली ही बताएगी कि आपके लिए सुभ कारे कौन से हैं और असुभ कारे कारे कौन से लिए यह कुंडली आपको यह बिल्कुल नहीं बताएगी कि क्या आपको संतान की प्राप्ती होगी क्या आपका विवा होगा वो नहीं बताएगी लेकिन आपको यह कुंडी यह अवसे बता सकती है कि क्या आपके कुंडली के अंतरगत जो संतान की प्राप्ती होगी वो क्या आपक प्रतेख भाव के बारे में बताता है जैसे आपका पंचम भाव संतान को देता है तो लगन कुंडली का जो पंचम भाव का स्वामी है उसे ख्रवेदांस कुंडली में जाकर देखे वो क्या इस्तती में है करेंगे स्बसे पहले एक चेक करेंगे हैं दूसरा फिर तीसरा इन तीनों में से किसी में भी वो हमें अच्छी अवस्था में नहीं मिलता है तो संतान ऐसा नहीं हम करें कि असुब होगा लेकिन संतान की जन्न के बाद आपके जीवने कश्ट आएंगे ये कनफर्म है कुस्स कुंड्ली पर लगाईएगा आपको क्लिर कर देगा वैसे लेकाँ कर, आप लेकां रिजुकेशन को लेकार अपने सवास्त को लेके आप इन सब को देखिंगा तुरुलिक फ़ाजांज कुंड्ली लेते हैं उस्पे कुश सलचाइय आगे बढगाए अगर फिर से रूल थोड़ा बोल देज़ेगा सरु पिक हम बता देज़ेगा सरु पुम्ली दिखाई आप लोगो को जी सरु और ऐसा होता है कि हम बहुत जल्दी बोलकर निकल जाते हैं कि यह जंद्री इसके यह जन्म कुंडली को देखिए यह जन्म कुंडली आयक अविदान साब का सुभ और अशुफ फल किसके फल ग्रहों के फल भाव के फल और हमारे जीवन जो प्रते दीन के दीन चरीया है जिए जीवनए प्रवेश inhib कर रहा है क्या जीवनए प्रवेश नहीं कर रहा है उसके ख जैसे आज मंगलवार है किसके लिए सुब्न और ни इस्ति बतार दें तो मंगल आलापके लिए में शूप का रखने तो क्यों के इन्तरगाप मंगल बहुत अच्छी तरीके से पीटा हुआ जैसे इसका स्वामी और इसका स्वामी और दोनों का स्वामी यहां से यहां देख रहा है एक अच्छी बात इसलिए आ है क्योंकि यह दसंभाव के स्वामी से भी संपर्क मंगल का बन रहा है जो ठीक चीज़ें लेकिन उतना नहीं क्योंकि यहां पर चार जगह से इनकी पिटाई चल रही है और एक जगह से जो है वो गुलाव का फूल दिया जा रहा है तो पिटाई तो होगी दूसरा जो हम पंचम भाव को इंकित किये हैं तो पंचम भाव संबंधित हम संतान के बारें भी एक वास समझ लेते हैं जैसे इनके पंचम भाव का स्वामी सबसे पहले इनके लगन कुंडली को देखिए लगन कुंडली में पंचम भाव का स्वामी कौन है बुद्ध है तो बुद्ध को चले जाईए आप खविदांस में देखने के लिए तो खविदांस में पंचम भाव का स्वामी तो और किसी ग्रह का प्रभभाव मंगल भी एक अच्छी चीज़ है कि मंगल यहां पर पंचम का स्वामी है ठिकोन का स्वामी है लेकिन मंगल कि इन संतान की प्राप्ति हुई है लगवग 21 या एक बता रहें आपको कि इन संतान की प्राप्ति होई है दो हजार दीस के नौंबर में दो जार इकीस के नौंबर में समा कीजिए और तम से इनका जो जीवन है वह बहुत कश्ट रायक भी प्रहां ठीक है दूसरा 21 के नौंबर में देखेंगे तो राहु की दसा चल रही थी उस दसा के अंतरगत इन्हें संतान की प्राप्ति हुई है और इसके अंतरगती अर्थात इस दसा के बाद इनका जो जीवन है वह कश्ट में ही रहा है कश्ट में कोई कमी नहीं आई गया ठीक है दूसरा जैसे किसी के बाद में एक को हमने यहां देख लिया यहां पंचमभाव का स्वामी पिटा हुआ है वेकिन उसके साथ हम उसे और कुश्टी करने के लिए उस अच्चे और अच्छे से जाचने के लिए हम खर्वेदान्स कुंडली के पंचम भाव के स्वामी को देखेंगे और दूसरा यहां सनी की जा रही है और सनी यहां पर प्री सडाय हो रहे हैं इस कारण भी जातक के जीवन में समस्या आ रही है था संतान के प्राप्ती होने के बाद समस्या आई कि जैसे यहां कुंडली देखें इस कुंडली में हम देखेंगे कि भाई इस जातक के जीवन में जब इस जातक के पास प्रॉपटी आएगी तो क्या कुछ समस्या भी साथ में लेकर आएगी या फिर शिर्फ ऐसे ही है तो प्रॉपटी का कौन सा हो गया मंगल नहीं यहां इसका स्वामी सनी है तो सनी को यहां देखिए कि इसके साथ बैठा है गुरुक साथ राहू के साथ एक वात और ध्यान देज़ेगा जब भी राहू के तो आपको डिविजनल चार्ट में एक साथ मिलें तो उसके ठीक वीप्रीत अर्थात यहां के तुब को ले ठीक है इसके साथ देखिए इस कुंदली में जो चतुलतभाव है उसका स्वामी क्या थीक है या फिर पिटा हुआ तो उसका सवामी जो है वो अच्छी अवस्था मेरे है आ। जब लिया इन्हों झब लिया इन्हों ने लिया तो उसमें समस्या आई डॉक्मेंटेशन की अभी तक वह फ्लैट किलियर नहीं हुआ है ठीक है अभी तक इनका क्लियर नहीं हुआ है तीसरा हमने बात की त्री सडाय के बारे में तो लगन कुंडली में त्री सडाय तीन छे और इग्यारा तो तीन छे और इग्यारे के जो स्वामी है क्या सवेदान स्कुंडली में सुभ अवस्था में है या अफिरो और असुभ अवस्था में चले गए तीस्ते के स्वामी गुरू और छट्टे के स्वामी गुरू और एकारस के स्वामी सुरे तो गुरू और सुरे को देखिए क् राहु के साथ वैठे हैं जो अच्छी व्रस्था में नहीं आ रहा है दूसरा आए बढ़ते हैं फिर आगे बढ़कर देखते है शुरे को सब्सक्राइब किसी किसी पर नहीं यहां पर सुर्य जो है वह यह यहां कि बात पर पर तो गुरू बैले में नहीं है कि वह रहु और केटू के साथ आ रहे हैं फिर विर उसे हम बैलेंस सवस्था में इसलिए कहा सकते हैं क्योंकि राहु पंचम में बैठे हैं केतु को एक आदस में हम लेंगे जो बहतर है अर्था पंचम में जो राहु या केतु आते हैं तो पंचम कहीं स्वामी हो जाते हैं तो इसलिए वोई चीजें यहां पर हमें ठीक मिल रही है तो इस बेक्ती के कुंडली में जब भी गुरू की दसा यह तो वो जादा प्रॉब्लम नहीं देगा ठीक है जादा प्रॉब्लम वो देने वाला ग्रहा नहीं होगा जैसे इस कुंडली में देखे अब इस कुंडली में अभी की दसा को ले लेकर चलते हैं अभी की दसा सनी की चल रही है सनी इस कुंडली में त्री सडाय है और बार आवे भाव के स्वामी अब सनी की दसा इनकी अच्छी चल रही है या क्या चल रही है उसके लिए कुना हम खविदान्स भी जाएंगे और सुवता और असुवता का जाच करेंगे सनी कहां आ गए? राहू के तू के साथ आ गए? साथ में यहां बुद्ध भी आ गए और बुद्ध दसम के स्वामी है जो एक अच्छी चीज है इनके लिए लेकिन वो सप्टम के भी स्वामी हो रहे हैं उसके साथ ही और कोई ग्रहता परभाव इसके उपर है तो और कोई ग्रहता परभाव नहीं जा रहा है तो इसका तात्पर यह है कि सनी की जो दसा है वो इनक के लिए पैसी जाएगी मacao गुडी रहेगी लेकिन कि आच्छी जो हम का सकते हैं tell नहीं ढूब लेकिन उतना वृ किम्याद किम्हों की नहीं देखते रहुए जैसे यहां कुंडली है इस कुंडली में दसा किसकी चल रही है दसा यहां चल रही है केतू की अब केतू सुभ है या असुभ है केतू यहां पॉस्टम में बैठा है ठीक है यहां देखे केतू क्या इस्थति है तो केतू यहां बैठ गया है और सनी यहां पर तीशड़ाय है और यहां पर चतूर्ज के स्वामी हो रहे हैं और चतूर्ज के स्वामी होने के कारण सनी असुभ पापी ग्रह है लेकिन वो केंद्र के स्वामी होका असुभ हो जाते वोच्छी चीज़े हैं दूसरा उसके साथ में गेटु के साथ में सामने से ब्रैक्ति वेकति को देख रहा हों एक तरीके से दिस अधारियए को स्मस्यादायक नहीं है अलेकिन यहां अस्टम के सौमी के साथ है अस्टम में बैठे ग्रहक की दशा है लेकिन वो ठीक जा रहे हैं को द्कत्वाइल दशाद नहीं चल रही सबसे अच्छा इसका यूज होगा दसा को देखने कि कौन सी दसा सुभ होगी यो कौन सी दसा असुभ रहेगी जैसे इस कंडली को만 देखेंगे तो कौन चाहिए को ची नहीं जाएगी ग्यां लिजा तो दसा कुंडली इसलिए मैंने कहा इसे आप दसा कुंडली की रूप में भी उपयोग कर सकते हैं लगन कुंडली बता रही है अभी राहु की जो दसा है वो इनके लिए समस्या दायक रही होगी चुंकि सनी की भी दृष्टी जा रही है लेकिन सनी यहां पंजम के स्वामी है और सुर्य के दृष्टी जा रही है तो ज्यादा प्रॉल्माटिक नहीं होगा ठीक होगा दूसरा हम खवेदांस में आकर देखते हैं कि राहु की दसा कैसी चल रही है तो राहु यहां कहां आ गए राहु जो है वो इस पुंडली में यहां आ गए और यहां सुर्य के साथ आ गए सुर्य कहां स्वामी है यहां के स्वामी है दसम भाव के स्वामी है इस कारण से यह जादासा कैसी जाएगी इनकी ठीक जाएगी जादा समस्यादायत नहीं रहेगा क्योंकि यहां दसंभाव के स्वामी के साथ आ रहे हैं सबसे अच्छा है से आप दसा के रूप में इस्तिमाल कर सकते हैं दसा को टैडिक्सन करने के लिए बहुत अच्छा टूल आपके लिए रहेगा इसके साथ ही जैसे किसी के कुंडली में अश्टमभाव की दसा आई जैसे इनके कुंडली में अश्टमभाव की दसा किसकी रहेगी सुक्र की रहेगी सुप्र औह टेहां को दे रहा है या। आपके लिए अच्छी लेकिन को देकर चला जाएगा तो इस लेक्ति को अच्छी चीजे प्राप्त मिली किसे आप को निल रही है जंग है के सौम्य लेकीनकी द्रिश्टि या रही हैं हम प्ल को तो देखें गई लेकिन विदेखेंगे सिब आपको कहीं न कहीं से इंटर लिंग आपको कर देगा कि हाँ यह जो चीजें या अच्छी आज रही है जो किन्सक्रित की और हमने यही पाया है कि इन पुंड़ीयों में, कि जब भी हम किसी डिविजनल चार्ट को देखते हैं न तो उसका उस डिविजनल चार्ट से संबंधित लगन कुंड़ी भी आपको कुछ न कुछ बता रही लेकिन वही है हाथ भी बहुत कुछ बोलती है ग्रह भी आपको आपके कान में आकर बोलते हैं लेकिन समयने के लिए उनके लेंगवेज को समयने के आप सकता है जैसे मैं आपको एक चीज दिखा रहा हूं इनकी कुंडली है इनके लगन कुंडली में देखिए दसंभाव का स्वामी कौन है गुरू है ठीक है अब आप यहां देखिए होदा में दसंभाव के स्वामी के साथ गुरू का संबंध है अब जब तोटल जितने भी डिविजनल चार्ट है उन सभी को उठा कर देखेंगे तो आपको 75% के कु गुरू है उनका संबंध डिविजनल चार्ट के दसंभाव के स्वामी के साथ होते हुए मिलेगा लगन भी बहुत ही इंप्वर्टेंट है लगन ऐसा नहीं है कि लगन बिलकुर सुनने हैं लगन कुछ नहीं है हम बाव बाव बोलते आए हैं कि लगन क्या है बिक्ष है करते हैं करते हैं पिर रच करते हैं और बिक्ष का इलाज करते हैं कि आप अब किसमें डालते हैं तो बहुत पहले राहुल जी ने हमसे प्रस्ट में पूछा था कि क्या मैं डिविजनल चार्ट से रिमेडी कर सकता हूं मिश्चित कोई आपति नहीं कीजिए लेकिन आपको लगना कुंडली से भी रेमेडी करने की आप सकता पड़ेगी क्योंकि यह ब्रिक्च है ठीक है तो खविदानस को ऐसे देखना है और अन्य तरीके से भी आप जाज कर सकते हैं कैसे जैसे हम जाते हैं गोचर के अंतर रख ठीक है और गोचर में जाकर हमने देखा सबसे पहले सधागरवालाजी की कुंडली आप लोग बनाईए जन्म कुंडली को पहले आप लोग बनाईए उसके बाद हमको चर्ट पर बात करेंगे दूसरी एक बात और इसमें आप यह भी देखेंगे कि कौन सा रत्न आपके लिए अच्छा है और कौन सा रत्न आपके लिए अच्छा नहीं है रत्न के लिए पहले भी हमने बात किया है आप लोग से अश्टक बर्ग और साथ ही जैमिनी के सुक्र को मिलाकर हम रत्न के बारे में जानते हैं कौन सा रत्न आप पहन सकते हैं कौन कुंडली आप बना लेंगे इससे ठीक है जैसे इस कुंडली में देखिए हम जैमिनी से देखें तो जैमिनी से अमत्यकारक कौन है शुक्र है जो इनके लिए अच्छा है अमत्यकारक धन के लिए इनका बहुत अच्छा रखने है तो क्या खविदान सी बता रहा है कि शुक्र कि शुक्र का रतने नहीं पान सकते हैं दूसरा जैसे चंद्रमा है मात्री का रख तो क्या ये चंद्र के रत रतन पहन सकते हैं तो चंद्रमा कहां बैठा है बाराय भॉर्म बैठा थीक शुक्र से इंटर लिंक हो रहा है तो ये चंद्रमा के रतन अर्थात मोती भी इनके लिए पहनने के लिए बहतर नहीं होगा बहतर कब होगा जब समास से जुड़ी होंगी जब नौकरी कर रही होंगी जब जन्वस्थान से दूर होंगी तो इनके से चल्ब से लिए बहतर रहेगा जैसे रहा है कि इनका अत्म है धूर्त और City के सवामी हो रहे हैं गुरू पर किसी का प्रवाव जा रहा है सनी का जा रहा है जो दसम दूसरे और तीसरे भाव का स्वामी हो रहा है और किसी का तो गुरू मंगल का जा रहा है लेकिन मंगल भी तीकोन के स्वामी हो रहे है तो इस सवस्था में गुरू का रत्न इतने के लिए अच्छा रहेगा ठीक है चलिए कुंडली बना लेते हैं सबसे पहले मीन लगने की कुंडली है कुंडली बना लिए आप लो जी सर गोचर की कोई जांकारी आपके पास है कि गोचर में क्या चीज़ी अभी चल रही है इसके उपर में सभी ग्रहों को वैसे ही करम से बिठा दीए जैसे मीन लगन का है तो मीन लगन के इसे हम मीन लगनी की कुंडली बना लेते हैं चीज़ी को एक आदस के ठीक ओपर दिख दीजिए चार रहों को देखना भौत ही मात्पुर्ण होता है सनी गुरु राहू और के तुब तो कहां है तो गुरु ब्रिश्व पर ओचर कर रहे हैं तो गुरु को भी सब लिख दीजिए इसके साथ मंगल भी है कि शुर्य चतूल्ट में है तो गुद्व पर टॉरस में है तो गुद्व टॉरस में अनतर होता है कि अरे नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब पर कि तू के उपर के अधर्चा है और यह गोचर है राहू के ऊपर रहू का गूचर है साथ में यहां चंदमावी आ रहा है, ठीक है? अब यहां देखिये, इनके कुंडली में एक तालिगा बनाइए कि कौन सा अग्रह इनके लिए सुभ है और कौन सा अग्रह इनके लिए असुभ है, गोचर बन गया, अब हम पुना लोड़ते हैं खवेदांस में यहां देखते ह तो गुरु आ गये जो सुगता को दे रहे हैं और कोई शुल ग्र बाद फिर चल जाए मंगल यहां त्रिकों के स्वामिय है इन पे किसी प्रकार किसी की ज्रिष्टी नहीं जा रही है तो मंगल यहां पे शुभ हैं उसके बाद आजाईए आप बुद्ध केंद्र के स्वामी होका तो दोस इनें लग रहा है क्या इन पर किसी की दुष्टी है तो सनी की दुष्टी है तो त्री शड़ा है और साथ में केतु भी साथ में आ रहे हैं तो बुद्ध यहां असुब हो जाएंगे पिर आए बढ़िये ब्रश्पति गुरुको ले लिए हां शुक्र के पास जाए सुक्र यहां असुब है शनी सनी राहुकेतु के साथ आ रहे हैं वुद्ध के साथ ढ रहे हैं राहु पर किसी के केतु सुभ हैं और राहु असुवस्था में हैं केतु क्यों सुभ हैं क्यों हैं यहां लेकर आ जाएंगे ना बुद्ध के पास लेकर आ जाएं केतु को केतु यहां सुभ हैं राहु सनी के साथ हर्थाती सडाय के साथ आ रहें तो राहु असुभ हैं अब गुरू मंगल सुर राहू एक जिन जिन अस्थानों पे गोचर करेगा वहां असुवता देता चला जाएगा समझ गया है कि उन्हाइं के कुंडली पर लोटते हैं कि चंद्रमा कहां है कि गोचर में एक सवादो दिन की बात चंद्रमा कहां मंगल के पास है मंगल क्या है मंगल संद्रमा सुप ग्रा तो क्या हो जाएगा यहां बैलेंस बंजा रहा है कुछ नहीं होगा आगे बढिये बुद्ध बुद्ध गोचर कहां कर रहे हैं में चट्ठे में कोई रहा निभाने साथ में सुक्र रहा है कि इन तीनों में समस्यार उपस्थित रहेंगी अर्था असुवता को दे रहा है जब तक बुद्धर और सुक्र यहां रहेंगे तब तर उसके बारा आप पाते हैं तो आज ही इन से मुझे बात हुई तो मैंने इन्हें सर्जेस्ट किया है कि वह राम का गुंगान अर्थात राम जी के बारे में थोड़ा पढ़िए और राम के बारे में समझने का परियास कीजिए तो कहीं ना कहीं है यह उटलाइज हो रहे हैं और बहतर करीके में आएंगे क्योंकि सुख रहा है और ठीक अपनी राशी में जाने वाले हैं इस तरी भी ऐसा हुआ क्योंकि डे टुडे रूटीन में आ रहे हैं आगे बढ़िए के तु के तु कहां सब्तम में बैठे हैं और के तु कहीं गोचर के तु के उपर है तो इनके लिए अच्छे स गुरू को उपर गोचर कर रहा है और गुरू अच्छे है और राहू है तो यहां बैलेंस तो बनाएगा लेकिन राहू है ना गंदगी नेगेटिव चीज़ें हमारे पास बहुत जल्दी आ जाती है लेकिन पोजेटिव चीजों को हम तक पहुंचने में समय लगता है तो इसलिए यहां थोड़ा समस्या राहू करेगा जबसे राहू की दसाइन की सुरू हुई हर्थात उनकी राहू की माफ कीजेगा राहू गोचर में आया है 2023 के ऑक्टूबर से एक अक्टूबर से राहू गोचर में बारहवी रासी में प्रवेश किया और नौंबर से भगवा चल रही है तो ऐसे आप कुंडली के अंतरगत गोचर को देख सकते हैं कौन सा रत्न आपके लिए अच्छा नहीं है आप दसा को देख सकते हैं दसा कौन सी आपको अच्छी जाएगी या अच्छी नहीं जाएगी पूरी जनुकुंडली होती है ना अभी जो फाइंट है यदि आप समझ लेते हैं इसे बहुत कुछ आपको देख पूछता है जैसे कोई बेखती आकर आपसे पूछता है कि भई सर हम घर से दूर जाना चाहते हैं पढ़ने के लिए वह क्या अच्छा रहा या नहीं रहेगा लगने कुंडली देखकर तो हम चेक करेंगे ही कि वह कैसा है पर इन खवेदांस देखकर भी और हम स्योर हो जाएं कि क्या है क्या है क्या नहीं ठीकर कोई बेखती पूछत असुव तरीके से आपको खवेदांस देगा लेकिन लगनकुंडली को नहीं भूलना है उपचार हमें लगनकुंडली से ही करना है और साथ में डिविजनल चार्ट को ले सकते हैं लेकिन हम उपचार यहीं से करेंगे तो फल स्वतार ठीक हो जाएगा अब फल का उपचार लेकिन सबस्जाद उपचार रहो इसका ही करना है नहीं लोगों का परश्ण है बताईये जैसे किसी के लिए झाल है तो धन आते ही किसी के बुद्धि भरनश्ट हो जाती है और किसी के बुद्धि है जो धन आते ही स्वक्ष हो जाता है वह आपको यहीं बताएगा कौन साकारे आपके लिए अच्छा है कौन साकारे आपके लिए अच्छा नहीं है यहीं आपको यहीं कुंडली बताएगा कि जैसे आपके गार देखिए ईहां खर डांस के क्या है तो स्था में क्या है आपको पता चलिएगह दूस्ते भाज्ता-क के लिए कुटंब से पारण और आपके लिए चीजें आपके लिए क्या है बता देगा आपको बतादेगा आप सकते हैं कि पंचम भाव का स्वामी पिटा हुआ चंदमा आप कहेंगे क्या संतान इनके रिए सुभ नहीं है या असुभ है तो कालिदास की जीवनी पर हमने कभी आपसे बात कि उनके संतान के बारे में आपसे बात कि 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 दो संतान होई वो दोओ पेड़ा देखी हीं हुँ गई फिर आपने पढ़ा होगा चनुल छेताब ुदर्व में के बारे में सुना है कभी आपने दुन्य और या नहीं ? बदाई के बारे में जी दुंदकारी और गोकर्ण जो थे दुंदकारी बगारी पारिस निग्दात में गोटाते। वो ख्ल ले जाकर अपने गाए को खिला देदी है वो करते है भई संतान की प्राप्ति होगी तो ऐसे भी हो जाएगी और इसलिए फल दिया रहता है कि अच्छी संतान की प्राप्ति हो जाती है क्योंकि संतान नहीं हो रहा था तो बहुत वह करके संतान की प्राप्ति होती है तो वह संतान इतना कष्ट देता है इन लोगों को माता-पिता को इ नाम पड़ा जितने प्रकार के आनेर्टिक होते हैं उसा वह बेशन लिप्त होता है और जो फल खिलाया गया था बच्छरें गायर को उस फल से उस गायर को संतान की प्राप्ति होते हैं लेकिन सरीर तो पुरा रहता है विक्ति काहीं आदमी काहीं लेकिन कान जो है वो लंबे-लंबे होते हैं इसलिए गोकर्ण गायर के कान गोकर्ण कहा गया उनका नाम पड़ा और वही फिर भागवत महापुरान की कथा करते हैं सिमत भागवत की कथा करते हैं जिससे दुन्दकारी को ही मुक्ति मिलती है क्योंकि दुन्दकारी भी गलत कारे करते करते मर जाता है दुन्दकारी के माता पिता के ही मुक्ति मिलती है और इसलिए उस वक्त से ही जो बेक्ति सिमत भागवत महापुरान को सुनता है या पढ़त जहां पढ़ा जाता है वहां नत्राप्टों चीजें पर उपस्थित नहीं रहते हैं इसलिए संतान की प्राप्ति जब नहीं हो रही है तो उस पर ज्यादा ध्यान मत दीजिए एक वाद सोचिए निकाल दीजिए मैं क्यों कर रहा हूं क्यूंकि इनके कुनली मैंने आज संतान के ओपर आप नहीं ध्यान दीजिए वह आपके लिए ठीक है संतान की प्राप्ति जब देनी होगी भगवान स्वाइब दे आपको उसके सोचना नहीं पड़े है ठीक है को या प्रशन आप लोगों का है तो बताईए एक तरीके से यह मानिएगा यह जो कुंडली है वह आपके संपुर्ण जीवन के वारे में सुहता और सुहता पर बता सकती है अनेक प्रकार से आप इसे एक टूल के रूप में यूज कर सकते हैं अनेक प्रकार से एक प्रकार नहीं है इससा अनेक प्रकार है आप उसे यूज मिले सकते हैं कोई वेक्ति आपसे पूछता है कोई काता है चांदी पाने को को सुन्सोना पाने गुरू को आपको क्लियर कर देगा कौन सा घातु इसके लिए अच्छा है कौन सा रातु आपके लिए सुभा सुभी बता रहा है भाव को कैसे देखना उस पर भी आमने बात की एक और उपाय जो मैं आप लोग समख्ष रखना चाहता हूं कि जैसे जब कुंडली दिखाने लोग आते हैं अगर कुंडली पर बात्चीत हो की है तो कहते हैं न भई कि यह भाव आपका खराब है वह भाव आपका खराब है अच्छे से ध्यान रखते हैं बहुत अच्छे ध्यान रखते हैं तो आपका पथम भाव ठीक है बानी आप अच्छी बोलते हैं अपका दुस्रा भाव ठीक है आप अपने सरीर के ओपर विशेस ध्यान देते हैं तागत के ओपर अपने साहस के ओपर विशेस आप ध्यान र आई कि कर्म पर विश्वास करते हैं नाकि ज्रोपर मारा विश्वास चुछ तो चतुल्थवाव क्या है वी दुधर है अब जो बेक्तिर स्मॉकिंग कर रहा है तो क्या उसका फेफड़ा अच्छा रहेगा वहां रहुत कोई बैठा रहे ना रहे ना रहे तो इसकी देखवा गंदा पानी निए भूंहां से बच्चे है धूल से रहना है चुटब भाव साथा और और इस सबीड़े नाभीश ओपर शट्था वह नाभी से नीचे है साता होँ उससे नीचे है अठाउ घुटं गुटंग दर साथ है इन सभी की देखवाला आपको करनी है तो उससे क्या होगा क्यों कोई शमस्या भी है डॉक्टर से मिली लिए उसका इलाज कराई और वो चीजा ठीक रहेंगे वह आपका ठीक भाव आपके जांगों को दरसाता है गुटने को दरसाता है कर दो गुटने सं नीचे रहा को पारिकांस आप देखते हों गोगों का जो पैर हो फटा वह बहुत अलग तरीके से फटगया है कि उसके उनका कोई ध्यान नहीं है तो उससे भी ठीक करने की आप सकता हमें रहती है जब उसे हम ठीक करते हैं तो हमारा बारह भाव भाव बेहतर अवस्त्रान होनेता है ग्राक के लिए वैसे ही आप उसका भी उत्योग ले सकते हैं रासियों के लिए वैसे ही उत्योग ले सकते हैं औ और बहुत जल्दी लाल किताब तो पूरा नहीं हो पाया है या तो हम बहुत जल्दी लाल किताब को शुरू करेंगे 19 अगस्त के बाद और अन्य था हम भुसें हम नहीं शुरू कर पाएं तो हम फिर घ्रिगुनंदी नाडी को स्टार्ट करेंगे लेकिन सप्ता में एक दिन या दो दिन ऐसे ही भी बंदनी नाडी चलेगी पूरा सप्ता चलना संभव नहीं है कोई प्रस्ट नहीं तो बताएं